assalamoalaikum, उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ phirni की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इतनी क्विक है कि पाँच मिनट में रेडी हो जाती है ये phirni और इसका टेक्सचर और टेस्ट ऐसा कि जैसे आइसक्रीम होती है, मुंह में घुल जाने वाला, रिच और क्रीमी सा। मैंने इस phirni को रवे से बनाया है, मतलब कि sooji से, तो कोई लंबे चौड़े प्रोसेस भी नहीं है कि चावल को भिगाना, उन्हें पीसना वगैरह। तो शुरू करते हैं बिस्मिल्लाह। तो सबसे पहले तो हम एक मिक्सचर बना लेंगे। तो एक प्याले में मैंने पाँच से छः टेबलस्पून दूध ले लिया है। ये दूध रूम टेम्परेचर पर होगा तो भी चलेगा, ठंडा होगा तो भी चलेगा, लेकिन गर्म दूध मत लेना बस। अब ये दूध में मैंने डाल दिए तीन टेबलस्पून sooji, मतलब कि rava, और इसी के साथ इसको क्रीमी और रिच टेक्सचर देने के लिए मैं डाल रही हूँ एक चम्मच वनीला custard पाउडर। अगर आप ना डालना चाहे तो कॉर्नफ्लोर डाल लें, या दोनों ही ना डालना चाहे तो सिंपली sooji की क्वांटिटी एक चम्मच बढ़ा दे तो भी चलेगा। लेकिन अगर आप डाल सकते हैं वनीला custard पाउडर तो ज़रूर डालें, इससे टेस्ट भी बढ़ेगा और टेक्सचर भी अच्छा आएगा। अब मैं ये दोनों ही चीज़ों को दूध में अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। ऐसे मिक्स कर लेना है कि कोई भी लम्स ना रहे, बिल्कुल स्मूथ सा हमारा मिक्सचर रेडी हो जाए। ये देखें इस तरह से इसे साइड पर रखते हैं। स्टोव चालू कर दिया मैंने। इसके ऊपर मैं सॉस पैन रख रही हूँ जिसमें मेरे पास आधा लीटर के करीब दूध है। ये दो कप दूध मैंने लिया है। दूध अगर आपके पास बॉयल किया हुआ है तो भी चलेगा, या तो फिर कच्चा दूध है उस पर भी आप ये रेसिपी बना सकते हैं, कोई मसला नहीं है। अभी ये दूध रखते ही हमें तुरंत से हमारा जो मिक्सचर बनाया था हमने sooji और custard पाउडर का, वो डाल देना है। अच्छे से प्याले को क्लीन करना है और सारा अच्छे से दूध में हमें ऐड कर देना है, ठीक है। अब ये मिक्सचर ऐड करने के बाद तुरंत से मैंने चीनी भी ऐड कर दी। तो मैंने चीनी जो थी वो चार साढ़े चार टेबल स्पून जितनी ऐड की थी, ठीक है। तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से sugar की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। साढ़े चार टेबल स्पून बिल्कुल परफेक्ट थी मेरे हिसाब से, ठीक है। और अभी मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से चम्मच चला करके मिक्स कर दिया और इस तरह से ही चम्मच चला चला करना मैं इसे तीन से चार मिनट पकाऊंगी। और मैं कहूँगी कि पाँच मिनट भी नहीं लगते, तीन से चार मिनट में ही मिक्सचर रेडी हो जाता है। तो ये देखिए मैं इसे चला रही हूँ और तीन से चार मिनट के बाद ये इस तरह से गाढ़ा होने लगेगा। और जब आपको इस तरह से दानेदार, थिक और क्रीमी सा टेक्सचर नज़र आने लगे तो आपने फ्लेम को ऑफ़ कर देनी है और इसे ठंडा होने के लिए रख देना है। तो ये देखिए मैंने रूम में रख दिया है पंखे के नीचे ताकि ये जल्दी ठंडा हो जाए। और अब इसमें एक और लास्ट चीज़ जाएगी, वो है rose water, जो कि इसकी महक को, इसके जो टेस्ट और फ्लेवर को और एनहांस कर देगा। तो मैंने एक टीस्पून जितना गुलाब का पानी डाल दिया है और अच्छे से मिक्स कर दिया। अब बस इसे ठंडा होने देते हैं और बाद में हम जिसमें भी आपको इसे जमानी है, कोई भी कटोरी या बाउल में आप उसमें जमा सकते हैं। तो ये देखिए ठंडा होने के बाद इस पर एक मलाई सी भी जम गई है, जो कि हमें निकाल करके इसमें ही ऐड कर देनी है। और ठंडा होने के बाद इसका टेक्सचर और भी गज़ब का हो जाता है, बिल्कुल थिक और क्रीमी जैसे आइसक्रीम होता है। तो बस इसे मैं कटोरियों में इस तरह से डाल दे रही हूँ। आप जिस भी बर्तन में इसे सर्व करना चाहते हैं उसमें पोर कर दें और बाद में आपने इसे रख देना है फ्रीज़ में दो घंटे के लिए कम से कम, ताकि बिल्कुल अच्छे से ठंडी हो जाए, चिल्ड हो जाए और बाद में इसे सर्व करनी है बिल्कुल ठंडी ठंडी, ठीक है। तो आप ये सहरी में बना सकते हो, इफ्तार के लिए बना सकते हो। इतनी अच्छी लगती है ये खाने में, बिल्कुल लाइट सी और पेट भी भरता है और बहुत अच्छी लगती है। तो इसके ऊपर मैंने थोड़ी सी चॉप्ड की हुई बादाम और केसर के कुछ स्ट्रेंड्स डाल दिए। तो अब तो अल्हम्दुलिल्लाह से रमज़ान आ रहे हैं, तो आप इसको ज़रूर बनाएं और एंजॉय करें। बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी और सभी को बहुत पसंद आएगी। I hope आपको आज की सिंपल रेसिपी अच्छी लगी होगी। सब्सक्राइब करें चैनल को। अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखें।